इंडिया दुनिया की सबसे फास्टेस्ट एकोनमी है सबसे तेजी से ग्रो करने वाला इंडिया हमारा देश आज भी एक डेवलोप्ट कंट्री क्यों नहीं बना चलिए समझते हैं इस वीडियो में ऐसे कौन से रीजन है इसे क्या कारण है जिनकी वज़े से इंडिया आज भी इतना पीछे रह गया है भले ही ये दुनिया की सबसे तेज और सबसे फास्टेस्ट ग्रोइं एकोनमी है लेकिन इतने सालों में भी इंडिया क्यों एक डेवलोप्ट कंट्री का खिताब नहीं जीत पाया इस वीडियो में कुछ ऐसे कारण समझेंगे जो सायद हमारे देश को पीछे करने का सबसे बड़ा रीजन है सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट स्टार्ट सरकार को दोस्त देने वाले सरकारी बाबू पहले तो ओफिस में लेट आते हैं और आने के बाद एग घंटा वो आराम करते हैं ये रूटीन तो मानो जैसे उनका रोजका ही हो गया है एग घंटे के लंच को दो घंटे का बनाने वाले हमारे ये देश भग्त उस ओफिस में जिसमें काम करते हैं उसी के पीछे वाले दिवार पर पेशाब करके आ जाते हैं जिस पर साफ साफ लिका होता है कि यहां पेशाब करना मना है दस दिन से ये किसी आदमी के डोकुमेंट्स के लिए चक्कर पे चक्कर कटवाते रहते हैं और ऐसे डोकुमेंट साथ जिनकी जरूरत भी ना हो और ठक हार कर अगर वो इंसान सारे डोकुमेंट ले भी आता है तब उसकी फाइल को ये ऐसी जगे अटका देते हैं जहां से फाइल का निकलना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है लोगों के डोकुमेंट पूरे नहीं होते जिसकी वज़े से बहुत से काम वहीं पर रुके रह जाते हैं कई लोग पैसे के लालच में लोगों के बार-बार डोकुमेंट के लिए चक्कर कटवाते रहते हैं वो डिरेक्ट तो बोलेंगी नहीं कि उन्हें पैसे चाहिए और लास्ट में जब इनसान ठक हार कर ये पूछ लेता है कि ये काम कितने में होगा तब उन्हें वो अपने दाम बताते हैं यहां पर अमीर लोग तो पैसा देकर तुरंट अपना काम करवा लेते हैं या फिर जो बंदे सिफारिस रखते हैं वो तुरंट बड़े ओफिसर से कहकर अपना काम एक या दो दिन में करा लेते हैं वहीं दूसरी और गरीब इंसान महीनों तक चकर काट सा रह जाता है और उसका काम फिर भी नहीं होता इसके अलावा कुछ सरकारी ओफिस में कम्प्यूटर पर ऐसे इंसान को बिठा दिया जाता है जिसे कम्प्यूटर पर टाइपिंग तक नहीं आती वो एक लाइन लिखते लिखते पूरा एक घंटा लगा देता है इस चकर में एक दिन की फाइल ही कठा हो जाती है फिर दो दिन की फाइल और ऐसे करके बहुत सी फाइल पेंडिंग में ही रह जाती है और काम कभी पूरा ही नहीं होता इन्हें घर जाने की बड़ी जल्दी ह होती है डूटी खतम होने के घंटा पहले तो ये काम करना ही छोड़ देते हैं ये आराम से रिलेक्स होकर बैठ जाते हैं और कोई भी नई फाइल आगे प्रोसेस ही नहीं करते हर कोई ऐसा नहीं है लेकिन हमारे सरकारी डेपार्टमेंट में सच मुझ में बहुत सारे ऐसे लो दस जाते हैं और इन सब के माल में जो लोग पैसा खाते हैं वही घर पर जाकर आज तक पर देखकर ये कहते हैं कि हे भगवान हमारे देश का तो कुछ नहीं हो सकता हमारा देश ऐसे ही गरीब रहेगा अपने ही देश का पैसा मार कर ये जूटे देश भगत अपने ही देश को पीछे लेते जा रहे हैं ऐसे जूठे देश बगतों की वजए से ही आज हमारा देश इतना ज्यादा पीछे होता जा रहा है अंग्रेजों के टाइम में भी अंग्रेजों की गिंती हम भारतियों से बहुत कम थी लेकिन ऐसे ही जूठे देश बगतों के कारण जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया और हमारे देश के लोगों का साथ नहीं दिया, इसी वज़े से अंग्रेज हमारे उपर इतने साल राज करके चले गए। डॉक्टर से जदा काले जादू पर विश्वास करने वाले लोगों की हमारे देश में कोई कमी नहीं है ये वही लोग है जो साइद मंदिरों में लाखो का चड़ावा दे कर आ जाते हैं लेकिन जब वो बाहर जाते हैं तो उनकी गाड़ी के पीछे भाग रहे छोटे बच्चों को वो दस रुपए देने में भीर होते हैं वो लाखो कमाते हैं लेकिन मंदिर से बाहर आकर वो कभी ये नहीं सोचते कि ये बेचारे बच्चे बाहर क्यों खूम रहे हैं क्यों इनको कोई बढ़ाने वाला नहीं है क्यों आज भी हमारे देश में इतने सारे बेचारे गरीब लोग हैं इनकी मदद कैसे की जा सकती है ऐसा कोई भी नहीं सोचता है इसके अलावा हमारे देश में बहुत सी जगह पर आज भी लड़के और लड़की में बहुत ज्यादा भेद किया जाता है जहां लड़के को पूरी आजाती होती है घुमने पिरने की वहीं लड़की को पूरी बंदिश के अंदर रखा जाता है जब लड़की जवान होती है तो माबापको फिकर होने लग जाती है वो ये सोचते हैं कि कहीं ये भाग ना जाए हमारा मूँ ना काला करा दे लेकिन वो कभी ये नहीं सोचते उसको भगा ले जाने वाला किसी का लड़का ही होता है लड़की की किताबे छीन कर उसे जाड़ू पकड़ा दिया जाता है उसकी पढ़ाई के पैसे उसके दहेज के लिए गठे कर लिये जाते हैं अब यही कम पढ़ी लिखी बेटी एक दिन कम पढ़ी लिखी मा बनेगी और अपने बच्चों को भी वो पढ़ाई की कीमत कभी नहीं समझा पाती क्योंकि उसे खुद को पढ़ाई की कीमत का नहीं पता और इसी वज़े से पूरी उमर अपने ससुराल में वो गालियां भी खालेती है और मार भी खालेती है लेकिन बोलती नहीं है आज भी हमारे देश में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जिने दहेज चाहिए अगर हर बेटी का बाप दहेज देने से इंकार कर दे तो किसी बेटे के बाप में ये हिम्मत नहीं होगी कि वो आगे से दहेज ले ले कोई भी अपने बेटे को कवारा नहीं रख सकता अगर हम सब मिलकर ये काम करें तो ये असंभव नहीं है अगर हम एक गाउं के आगे बोर्ड लगा दें कि इस गाउं में ना तो दहेज लिया जाता है और ना ही दहेज दिया जाता है अगर इस वीडियो को देखने वाले लड़के हैं तो मैं उनसे यही गुजारिश अगर कोई दे तब भी मत लेना और अगर इस वीडियो को कोई लड़की देख रही है तो मैं उनसे यही कहूँगा कि तुम खुद अपने आपको इतनी काबिल बनाओ कि सामने वाला आपको ऐसा मिले जिसे दहेज की जरूरत ही ना हो लोग असली धन बेटी को नहीं दहेज को समझते हैं इसी वज़े से बेटियाओं के कम पढ़े लिखे होने के कारण आज भी हमारा देश इतना ज्यादा पीछे है पॉइंट नबर थ्री एजुकेशन सिस्टम डिगरी को सब कुछ समझने वाले हमारे महान भारत में हर साल 1.5 मिलियन इंजिनियर पास आउट होते हैं और जिनमें से सिरफ 20-30% नोकरी देने के लायक होते हैं और यही बचे हुए बाकी के सारे ग्रेजवेट्स 8-10,000 के लिए 12-12 गंटे काम करते हैं क्योंकि उन्हें कॉलिज में स्कूल में कोई भी ऐसी स्किल नहीं सिखाई गई है जिससे वो पैसा कमा सकें उन्हें है गया कि कैसे पैसे कमाये जाते हैं हर कोई employee बनना चाहता है लेकिन कोई भी employer नहीं बनना चाहता और यही financial education की कमी हमारे देश के पिछड़े पन का सबसे बड़ा कारण है साथ ही माबाप अपने बच्चों को सिरफ एक ही चीज सिखाते हैं वो है बस नोकरी लग जाओ और शादी करके settle हो जाओ क्योंकि उन्हें खुद financial education नहीं है so point number four आता है low income for hard work हमारे देश में ज्यादा मैनत के बदले ज्यादा पैसा नहीं मिलता private schools में बच्चों को बहुत ही अच्छे से पढ़ाया जाता है लेकिन private schools के teacher को salary काफी कम मिलती है वहीं दूसरी और सरकारी कुछ teacher ऐसे हैं जो school जाते हैं और आराम से बस पढ़े रहते हैं वो बच्चों को एक lesson पढ़ने के लिए बोल देते हैं और उसके बाद बाहर जाकर गपशप करने लग जाते हैं और इसी थोड़े से काम के बदले वो 50-60,000 कमा रहे हैं वहीं दूसरी और सारा दिन बच्च जो लोग बहुत साई मेहनत करते हैं प्राइवेट काम करते हैं उन्हें उसके बदले इतना ज्यादा पैसा नहीं मिलता और इसी पैसे के इंबैलेंस की वजए से हमारे देश में आज भी तरक्की नहीं है पॉइंट नंबर 5 है POPULATION 134 करोड की अबादी वाला हमारा देश ना जाने क्या कुछ कर सकता है हर जगे पूल बनाये जा सकते हैं, हाईवे बनाये जा सकते हैं, ऐरपोर्ट बनाये जा सकते हैं लेकिन इसी population को अच्छे से manage ना करने की वज़े से हमारे देश में यही population हमारे देश के लिए बोज बन चुकी है यही 134 करोड़ खाने पिने के लिए demand करेंगे रहने सोने के लिए demand करेंगे और एक अच्छा सिस्टम ना होने की वज़े से यही 134 करोड़ लोगों में से कुछ लोग भुखे मरेंगे, खाने के लिए तरसेंगे और सड़कों पर सोएंगे अब इतनी सारी population कहीं ना कहीं कुछ तो करेगी इसलिए हमारे देश में competition बढ़ता जा रहा है अगर कोई भी एक फिल्ड अच्छी जोब या अच्छा पैसा दे रहा हो तो हमारे देश का सारा का सारा यूथ उसी फिल्ड में लग जाता है क्योंकि इसी competition की वज़े से लोग बस survival के लिए कम से कम पैसों में काम करने के लिए तयार हैं वो बस ये चाते हैं कि कैसे भी करके इतना पैसा कमा लें कि खाने पीने को तो मिल जाए अब इसके लिए सरकार को दोस्त देना बिल्कुल भी सही नहीं है इसके लिए जिम्मेदार है हर वो नागरिक जो ये नहीं समझ पा रहा कि जितने ज़्यादा बच्चे पैदा होंगे, उतने ही ज़्यादा भूखे पेट भी होंगे, उतने ही ज़्यादा लोग सोने के लिए, खाने के लिए डिमांड करेंगे, अब ये बाते हमें ही समझनी ह अगर हम भारत के देशपासी ये जिम्मेदारी लेते हैं कि हम एट लिस्ट अपने महुले को चेंज करेंगे अपने गाउं को चेंज करेंगे तो सायद हमारा देश बहुत जल्दी ग्रो कर जाए अगर हम सब मिलकर छोटी-छोटी जिम्मेदारियां हमारे देश के लिए पू तो इस वीडियो में मैंने आपको 5 ऐसे रीजन दिये जिसकी उजय से हमारा देश आज भी developed country नहीं है इस वीडियो का मैं part 2 भी बनाऊंगा जिसमें मैं 5 और point बताऊंगा जो हमारे देश के पिछडे पन का सबसे बड़ा कारण है सो मैं उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है तो कमेंट सेक्शन में तो जरूर बताएं और लाइक करना ना भूलें और जाते जाते सबस्क्राइब जरूर करें थैंक्यू दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडि करता है